Hello guys, welcome to Mystic Hindi Tarot. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक हो, अपना ख्याल रख रहे हो और पॉजिटिव सोच रहे हो। सो, आज हम जो रीडिंग करने वाले हैं, ओके, आई होप आपको दिखाई दे रहा है। ओके, सो आज हम जो रीडिंग करने वाले हैं ये candle wax reading है, जैसे कि आप देख रहे हो। और इस रीडिंग में हम ये देखने की कोशिश करने वाले हैं कि आखिर आपके पर्सन का जो नेक्स्ट एक्शन होगा वो क्या होगा, कब होगा। देखिए, ये आपकी पर्सनल रीडिंग तो है नहीं, तो हर कोई अगर वीडियो देख के ये सोचेगा कि सपोज़ मैंने बोल दिया कि एक हफ्ते में होगा तो सबके साथ नहीं होगा, कुछ ही लोगों के साथ वो चीज़ें you know resonate कर सकती है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, बहुत सारे लोगों के पर्सन की मैं एनर्जी रीड कर रही हूँ। So take it how it resonates. हर चीज़ को दिल से मत लगाइए, हर चीज़ को पर्सनली मत लीजिए। आप पेड कंसल्टेशन ले सकते हो, लेकिन हाँ, मैं एक चीज़ आपको बता दूँ कि मैं इक्कीस बाईस तारीख तक, एटलीस्ट तेईस पकड़ लो, तेईस अप्रैल तक मैं अनअवेलेबल हूँ, ना मैं रीडिंग दूंगी और ना कुछ, ठीक है, सिर्फ वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। और let's start the reading now. चलिए मैं कैंडल को लाइट कर लेती हूँ एंड मैं देखती हूँ कि आपके पर्सन का अगला कदम क्या होगा, वो क्या फील कर रहे हैं, उनके इंटेंशंस क्या होंगे एक्शन लेने के पीछे, और uh, देखते हैं जो कुछ भी निकल के आता है आई टेल you, ठीक है। चलिए कैंडल को लाइट कर लेते हैं। <clears throat> तो मैंने कैंडल को यहाँ पे लाइट कर लिया है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। अब सिर्फ आपको सुनना है, मैं रीड करूँगी। ओके, कुछ लोगों के लिए तो मुझे लगता है आपके जो पार्टनर है आने वाले टाइम में ना आ, उनके जो एक्शंस होंगे, ओके, और उनकी जो फीलिंग्स होंगी वो टोटली डिफरेंट होने वाला है। अब वो कैसे मैं आपको बताती हूँ। मुझे यहाँ पे दिख रहा है आपके पर्सन आ, उनके अंदर कहीं ना कहीं उन्हें पता है कि उन्हें आप चाहिए हो, आ, उन्हें आपसे कनेक्ट होना है, वो आपके साथ हैप्पी फील करते हैं, वो आपको ही बिलोंग करते हैं, उन्हें पता है कि सही क्या है और उन्हें क्या करना चाहिए, they know within themselves. तो ऐसा नहीं है कि मुझे ना इस पर्सन के अंदर कन्फ्यूजन नहीं दिख रहा है। अगर आप मेरी रीडिंग्स फॉलो करते हो तो एक मास लेवल पे जो रीडिंग हमेशा से निकल के आती थी वो ये थी कि आपके पर्सन बहुत कंफ्यूज्ड है, कंफ्यूज्ड है। बहुत समय से मैं ये रीडिंग्स कर रही हूँ और जो एनर्जी आज निकल के आ रही है ना वो ये है कि आपके पर्सन को अब पता है, ओके, वैसे तो उन्हें पहले से ही पता था कि उन्हें क्या चाहिए, उन्हें ये रिश्ता रखना है या नहीं, या उन्हें क्या करना है, बट वो उस चीज़ को समझ नहीं पा रहे थे या कह लो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे। बट अब क्या हो रहा है कि ये पर्सन अपनी फीलिंग्स को एक्सेप्ट कर रहे हैं, ओन कर रहे हैं। They know कि क्या सही है क्या गलत है, उन्हें पता है कि वो क्या जो कर रहे हैं वो सही है या गलत है। ओके, तो उनको उनके कुछ सवालों के जवाब उन्हें मिल चुके हैं। ओके, बट क्या होने वाला है ना कुछ लोगों के लिए कि इनका जो एक्शन है और उनकी जो फीलिंग्स है वो टोटली डिफरेंट होगी। uh, मैं एग्जाम्पल देती हूँ, हो सकता है ये पर्सन बहुत सीरियस होकर आपके पास आना चाहे, मतलब उनका इंटेंशन तो होगा कि मुझे अब सीरियस कमिटमेंट देनी है, मुझे लॉन्ग टर्म रहना है, ऑन एंड ऑफ नहीं करना है, स्टेबल रहना है, बट ये एक्ट कैसे करेंगे as if they are flirting with you. Okay, वो एक्ट ऐसे करेंगे कि चलो दोस्त बन जाते हैं, you know let's be friends, let's make it, let's keep it casual. तो you understand what I am trying to say. इनकी एनर्जी एकदम ही अलग होगी इनके बिहे उनके फीलिंग्स से। That is the thing here. Okay, next what I see here is, मुझे लगता है कि इस पर्सन को धीरे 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 ये रियलाइज़ हो रहा है, for some of your partners, आपके पार्टनर को रियलाइज़ हो रहा है कि आपके बिना उनकी लाइफ इनकम्प्लीट है। आप जैसे उनके ज़िंदगी का एक वो वो हिस्सा हो जिसके बिना उनकी लाइफ अधूरी है, उनकी लाइफ आपके बिना तो कंप्लीट ही नहीं हो सकती। सो, उस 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 तरह की फीलिंग है उनकी आपके लिए कि you know you are a missing piece of their life. Okay, so yeah that is the one thing that I see here. Okay, वो अपनी फीलिंग्स को भी एक्सेप्ट कर रहे हैं, वो अपने प्यार को भी एक्सेप्ट कर रहे हैं जो अभी तक भाग रहे थे अपनी फीलिंग से। मुझे काफ़ी लोगों के लिए आने वाले टाइम में एक ऑनेस्ट कम्युनिकेशन होते हुए दिख रहा है। आप दोनों या तो मिलोगे, फेस टू फेस मिलोगे, बात करोगे, कुछ क्लैरिफिकेशंस करोगे। I see that happening for a lot of you. मुझे हार्ट टू हार्ट कम्युनिकेशन होते हुए दिख रहे हैं, आपके पर्सन मुझे ओपन अप होते हुए दिख रहे हैं, अपनी फीलिंग्स ओपनली आपके सामने एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं। और मुझे लगता है कि आप भी सेफ फील करोगे कि मैं भी एक ऑनेस्ट कम्युनिकेशन करूँ इस पर्सन के साथ। You know, you understand what I am trying to say. आप दोनों ऑनेस्टली अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस, अपने जो भी एक्सपेक्टेशंस uh, है वो एक दूसरे से डिस्कस करोगे ओपनली। ओके, <clears throat> मुझे ऐसा भी लगता है कि या तो आप दोनों म्यूचुअली बात करके ये डिसाइड करोगे कि लेट्स बी फ्रेंड्स, या चीज़ों को कैजुअल रखते हैं, एक दूसरे को समझते हैं, एक दूसरे को टाइम देते हैं। ओके, क्योंकि मुझे लगता है आप दोनों को अपना स्पेस चाहिए। देखिए अब क्या हो रहा है पता है, आप दोनों के अंदर इच्छा शक्ति बहुत स्ट्रांग है एक दूसरे के साथ वापस आने की, कनेक्ट होने की, एक दूसरे को प्यार देने की। लेकिन maybe this is the time जहाँ पे आप दोनों ये डिसाइड करोगे कि लेट्स टेक इट स्लो, मुझे हड़बड़ी नहीं करनी है, let's give it time, let's take it slow. एक दूसरे को स्पेस देते हैं, एक दूसरे को वक्त देते हैं एंड uh, विश्वास रखते हैं कि everything will be okay, everything will turn out to be okay. Okay, तो मुझे लगता है आप दोनों, आपके पर्सन आपके मन में ट्रस्ट बिल्ड करना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने डेफिनेटली पास्ट में कुछ ऐसी चीज़ें करी है जिसके वजह से they have lost your trust. Okay, now they want to make sure कि अगर वो कोई कदम उठाते हैं तो वो धीरे धीरे, they want, they want to make it slow process, वो कोई हड़बड़ी नहीं करना चाहते, चीज़ों को वो स्लोली लेके जाना चाहते हैं आगे। Okay, that is the one thing I see here. Okay, आप दोनों एक दूसरे को समझने की कोशिश करोगे आने वाले टाइम में, and they will give you that time. <clears throat> देखिए, आपको यूनिवर्स यहाँ पे क्लियरली ये मैसेज दे रहे हैं कि आप ट्रस्ट करो, आप फेथ रखो, भरोसा रखो कि सब कुछ ठीक होगा। क्योंकि आपने वो एक लाइन तो सुनी होगी जो मैं हमेशा बोलती हूँ, उम्मीद पे ही दुनिया कायम है। अगर आप किसी चीज़ में उम्मीद खो देते हो ना, तो वो चीज़ अगर होनी भी होगी ना तो भी नहीं होगी, just because you don't trust it. तो देखिए, कुछ बुरा करने से अच्छा है कि कुछ अच्छा ही कर लो, ट्रस्ट रख लो, विश्वास रख लो कि सब कुछ ठीक होगा, सब कुछ बेहतर ही होगा। ओके, इट्स बेटर ना, better, better than nothing, right? Better than being negative about something. मुझे ऐसा भी लगता है कि आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है जब आप इस पर्सन से अब डील करोगे आने वाले टाइम में। आपको ध्यान रखना है कि आप एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ ना करें, आप एक दूसरे को ब्लेम ना करें, क्योंकि ताली एक हाथ से नहीं बजती है। हमेशा गलती एक ही पर्सन की नहीं होती है। इन सम केसेस में भी कि एक ही पर्सन की गलती हो, एक ही पर्सन नहीं चाह रहा हो रिश्ते में रहना, लेकिन most of the time what I have seen here is कि रिश्ता दोनों का है, दोनों को फिगर आउट करना पड़ता है। ओके, तो जब आप इनसे नेक्स्ट टाइम डील करोगे, अब उन उनको तो मैं नहीं बता सकती ना जाके, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। When you are dealing with this person, आपको एक दूसरे की गलतियाँ नहीं निकालनी है, एक दूसरे में क्या गलत है उसे पॉइंट आउट नहीं करना है, बजाय कि आपको क्या करना है, एक दूसरे के बारे में क्या अच्छा लगता है, क्या अच्छी चीज़ें हैं, क्या एडमायर करते हो, क्या रिस्पेक्ट करते हो, वो चीज़ों पे ध्यान देना है। फोकस आपको अच्छी चीज़ों पे लाना है। ओके, एंड <clears throat> मे बी कुछ ऐसी uh, आदतें जो आप दोनों में हैं, जो दोनों को पसंद है एक दूसरे की, उस पर फोकस करना है। ओके, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम जो दूसरों पे पॉइंट आउट कर रहे होते हैं ना कि मेरा पार्टनर ऐसा है, मेरा पार्टनर ऑन एंड ऑफ करता है, तो कुछ ना कुछ आपके अंदर भी है गलतियाँ, सिर्फ आपके पर्सन ही गलत नहीं है, क्योंकि हम हमेशा एक ही परसेप्शन से चीज़ों को देखते हैं कि वही गलत है। सो यही आपको बोला जा रहा है, क्रिटिसाइज़ करने के बजाय एक्सेप्ट करो, अंडरस्टैंडिंग ज़रूरी है। ओके, मुझे ऐसा भी लगता है कि आप दोनों में या तो आप में से किसी एक के अंदर ना बहुत ज़्यादा होल्ड ऑन करके रखने की या कंट्रोल करने की एक कंट्रोल इश्यूज़ है, ओके? या तो सिचुएशन कंट्रोल करनी है कि सब ठीक होना चाहिए, बस अभी बहुत हो गया, सब कुछ ठीक करना है, ठीक करना है, ठीक करना है, या तो मुझे इस इंसान को चेंज करना है, चेंज करना है, चेंज करना है, या फिर you know कोई कोई यहाँ पे ऐसे भी होता है कि तुम वही करोगे जो मैं बोलूँगी, तुम वही करोगे जो मैं बोलूँगा। नहीं, love is not like that. तो आपको let go करना है, कंट्रोल इश्यूज नहीं आने देने हैं रिलेशनशिप में। और रिश्ते को देखिए, रिश्ता आपके भले ही रिश्ता आपका है बट उसके करता धरता यूनिवर्स है। यूनिवर्स जो चाहेंगे जब चाहेंगे वही होगा। तो नो मैटर आप किसी रिश्ते में हो, आपको उसको कंट्रोल नहीं करने की कोशिश करनी है, उसको नेचुरल फ्लो में जाने दो। Let it flow naturally, let it take its course, ठीक है। पता नहीं क्यों लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप इस वक्त रेडी नहीं हो किसी रिलेशनशिप में जाने के लिए, चाहे फिर वो नया रिश्ता हो या पुराना। आपको थोड़ा सा अपने साथ वक्त बिताना चाहिए, थोड़ा सा अकेले रहिए। हमेशा ही रिलेशनशिप में होना ही चाहिए ज़रूरी नहीं है। टेक टाइम अलोन, या तो दोस्त रहो, you know casual रखो चीज़ों को। एक दूसरे पे फोर्स मत करो। अगर you are not ready, अगर आपके पर्सन आपके पास आते हैं और आपको लगता है कि मैं रेडी नहीं हूँ अभी रिलेशनशिप के लिए, तो डोंट do it. कोई आपको फोर्स नहीं करेगा, कोई आपके पीछे नहीं पड़ा है तलवार लेके कि नहीं रिश्ता रखना ही है। It's your decision, your life. थोड़ा सा स्पेस लीजिए क्योंकि कुछ हीलिंग अभी बाकी है, कुछ अंडरस्टैंडिंग अभी बाकी है, कुछ कॉन्टेम्पलेशन अभी बाकी है। ओके, अपने आप को टाइम दो थोड़ा सा। और अगर अभी आप सेपरेशन में हो कुछ टाइम के लिए इस पर्सन से, take that time to focus on yourself. आपको क्या पसंद है, आपकी हेल्थ पे फोकस करिए, अपने करियर पे फोकस करिए, ओके, हॉबीज़ पे ध्यान दीजिए, फैमिली पे ध्यान दीजिए। So it's time to focus on yourself, refocus, better than you know mentioning it as focus, मैं बोलूँगी रीफोकस। ओके, अपने आप से प्यार करना ज़रूरी है। आपने अपने आप को तो प्यार करना ही छोड़ दिया है, आप अपने आप से प्यार ही नहीं कर रहे हो। देखिए ये चीज़ें जो मैं बोलती हूँ ना, ये बहुत डीप है, पता नहीं आपको ये समझ में आती है या नहीं, लेकिन I try to give my best. मैं आपको समझाने की पूरी पूरी कोशिश करती हूँ। सेल्फ रिस्पेक्ट की कमी है यहाँ पे, कुछ लोग जो वीडियो देख रहे हो ना, सेल्फ रिस्पेक्ट की कमी है। ओके, आपको खुद पे फोकस करना है, खुद को प्रायोरिटाइज करना है। ओके, पता है आप जब सेल्फ रिस्पेक्ट पे फोकस करते हो, जब आप अपनी बाउंड्रीज सेट करते हो, जब आप झुकते नहीं हो, नीडी नहीं बनते हो, किसी के पीछे नहीं भागते हो, अपने ओपिनियंस रखते हो, तो पता है आपके जो पार्टनर हैं या कोई भी है जिनको आप अट्रैक्ट कर रहे हो अपने तरफ, उनके लिए आप रोमांटिकली और ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाते हो। ओके, लोगों को आजकल वीक लोग पसंद नहीं है, रोने धोने वाले लोग पसंद नहीं है, चिपकू लोग पसंद नहीं है। People like strong people, people like strong women, strong men. ठीक है, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है यहाँ पे काफ़ी लोग एक स्पिरिचुअल जर्नी पे हो, ओके, सोलमेट्स हो या ट्विन फ्लेम्स हो या कार्मिक्स हो, which is really beautiful. And आपका स्पिरिचुअल यूनियन ऑलरेडी हो चुका है। For a lot of you आपके सोल्स एक हो चुके हैं, भले ही आपको अभी दूर दूर हो, बात नहीं कर रहे हो, आपको थ्री डी पे कुछ नहीं दिख रहा है, but on a five D level you both are together और you are coming together. Okay, मुझे किसी किसी के लिए ऐसा भी लगता है कि आपके अंदर ना ये कॉन्फिडेंस ही ख़त्म हो गया है कि मुझे प्यार मिल भी सकता है। आपको ऐसा लगता है कि पता नहीं मैं प्यार के लिए बना भी हूँ या नहीं, या मेरी ज़िंदगी में नसीब में प्यार है भी या नहीं, बट आपको यूनिवर्स यही बताना चाहते हैं कि there is love for you. आप लव डिज़र्व करते हो, आप लवेबल हो। आपको ये अफर्मेशन बोलना है, I am love magnet, I am lovable, I attract love and attraction in my life. ठीक है, तो ये अगर ऐसी चीज़ें आप बोलोगे, सोचोगे, लिखोगे तो वही चीज़ें आपकी लाइफ में होने लगती हैं। आप ट्राई करिए, आपको ये चीज़ें झूठी लगती होगी बट ट्राई इट। लिखिए I am a love magnet, I attract love, I am lovable. ठीक है, सो ये चीज़ें आपके लाइफ में होने लगेगी। मुझे बस यही लगता है आप दोनों में कुछ तो, आप दोनों एक दूसरे के इंडिविजुअलिटी को रिस्पेक्ट नहीं देते हो, या तो वो आपके लाइफ में बहुत घुस जाते हैं या तो आप उनके लाइफ में बहुत घुस जाते हो। मैंने कुछ लोग देखे हैं जो किसी को बोलते हैं कि तुम अपने दोस्तों के साथ मत रहो, तुम अपने फैमिली के साथ मत रहो। It's not like that. प्यार बांध के नहीं रखता है, प्यार आज़ाद करता है। क्योंकि प्यार, जब प्यार सच्चा है ना तो वो प्यार आता ही है, वो कहीं नहीं और नहीं जाता है। So give your love space. आप दोनों या तो बहुत कंट्रोल करते हो एक दूसरे को, या तो एक दूसरे की इंडिविजुअलिटी को आप लोग रिस्पेक्ट नहीं करते हो। डू दैट, आपको बहुत असर दिखेगा आपके रिलेशनशिप में। और आपको किसी को क्लेम नहीं करना है, आपकी आपकी लॉटरी नहीं लगी है जो वो पैसा आपका है। You know you both are individuals, आपके सोल जर्नी अलग है, आप दोनों अलग अलग पर्पस से बने हो, अलग अलग पर्पस से ज़िंदगी में आए हो, तो give give respect to that. ठीक है, बस इतना ही मुझे दिख रहा है और कुछ मुझे ज़्यादा नहीं दिख रहा है। अभी मैं कुछ नंबर्स बताती हूँ, हो सकता है इतने दिनों में या इतने हफ्तों में, या ये नंबर्स कुछ सिग्निफिकेंट भी हो सकते हैं आपके लिए, कुछ एक्शन आ सकता है आपके पर्सन ने जो भी मैंने बताया अभी। किसी किसी के लिए आई बी वेरी फ्रैंक, मुझे नया प्यार भी आते हुए दिख रहा है आपके लाइफ में। ओके, कोई रोमा किसी और के लिए आपको रोमांटिक फीलिंग्स फील होने लग सकती है, या किसी और को आपके लिए रोमांटिक फीलिंग्स फील होना शुरू हो सकता है। अब नीचे कमेंट्स में ये मत बोलना नहीं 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 दी मेरे मन में कोई पाप नहीं है, मैं तो सिर्फ उसी से प्यार करती हूँ। ओके सिस, मैं आपकी बात नहीं कर रही हूँ, maybe someone else. Okay, so yeah offend हो जाते हैं लोग, इसलिए मैं बता रही हूँ। यहाँ पे नंबर थ्री है, तीन दिन तीन घंटे या तीन हफ्ते, महीने मत पकड़िएगा, हफ्ते भी ज़्यादातर मत पकड़िएगा, तीन दिन या तीन घंटे हो सकते हैं। नंबर फाइव है, <clears throat> नंबर वन है, नंबर टू है। ओके, तो अल्फ़ाबेट में बता देती हूँ, सी है, टी है, एल है, जी है, ई है, आर है, एच है, एफ है, ए है, बस मुझे इतना ही दिख रहा है। अगर आपके पर्सन, हाँ ई भी है यहाँ पे, पी भी है, ओके, यू है, या सो अगर आपके पर्सन के इनिशियल नहीं है या उनका बर्थ डेट या ऐसा कुछ नहीं आया है, डजेंट मैटर, कलेक्टिव लेवल पे रीडिंग कर रही हूँ मैं। सो या दैट वाज इट। अगर रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। अपना ख्याल रखिएगा, स्टे सेफ।